नहीं हुआ है विश्व गगन में जान सूझ शिव आज़ ने शान्ती 15 सितंबर 2022 अभी पड़ेंगे प्यारे प्यारे मीठे मीठे शिव बाबा की विश्थार से मुर्ल मीठे वच्चे इस दुख के घाट पर बेट शान्ती धाम और सुकधाम को याद करो इस दुख धाम को भूल जाओ या बुद्धी भटकनी नहीं चाहिए प्रशना तुमारे पुरशार्थ का आधार क्या है उत्तर निच्चे तुम्हें निच्चे है बाप नई दुनिया की सोगात लाए है इस पुरानी दुनिया का विनाश होना ही है इस निच्चे से तुम पुरशार्थ करते हो अगर निच्चे नहीं है तो सुद्रेंगे नहीं आगे चल अगवार उद्वारा तुमारा मैसेच सब को मिलेगा आवाज निकलेगा, तुम्हारा निच्चे भी पक्का होता जाएगा ओम शान्ती, टावर अप साइलेंस और टावर अप सूक, तुम बच्चे यहाँ बैटे हो तो तुम्हारी बुद्धी घर में जाने चाहिए, वह है शान्ते का टावर, परमधाम उचते उच, उचते उच को टावर कहा जाता है, तुम शान्ती के टावर हो घर में जाने के लिए तुम पुरशार्त कर रहे हो, कैसे जाते हो जो टावर में रहने वाला बाप है, वह शिक्षा देते है कि मुझे याद करो तो शांति के टावर में आ जाएंगे उसको ही घर भी कहा जाता है शांतिदाम भी कहा जाता है यह बाते समझाई जाती है अपने शांतिदाम सुगदाम की याद में रहो नई रह सकते हो तो गोया जंगल के काटे हो इसलिए दुख भासता है अपने को शांती धाम के निवासी समझो अपने घर को याद करना है भूलना नहीं है घर है ही बाप का यह ही दुख का घाट या बैटे भी जिनको बाहर की बाते याद आती है तो ऐसे नहीं कहेंगे कि इनको अपना घर याद है इसलिए बाप रोज शिक्षा देते रहते है घड़ी घड़ी शांती धाम सुख धाम को याद करो गिता में भी बाप के महावाक्य है कि मुझे याद करो बगवान क्या बनाएंगे? स्वर्ग का मालिक बनाएंगे स्वर्ग का मालिक बनने के बैटे हो तो घर के लिए स्वर्ग के लिए जो बाप स्री मत देते उस पर पूरा पूरा चलना है दुनिया में कितने धेर के धेर गुरु है बाप ने समझाया है कि कोई भी धर्मस्तापक को गुरु नहीं कहा जाता है वो तो स्रिप धर्मस्तापन के लिए आते है वापिस ले जाने के लिए थोड़ी आते है गुरु अर्था जो वापिस निर्वानधाम वानप्रस्त मिले जाए परंतु एक भी गुरु वापिस ले जाने वाला है नहीं एक भी निर्वानधाम में जाते नहीं है वानी से परे अर्थाद घर वानप्रस्त का आरता न गुरु लोग जानते है न फालोर सी जानते है तो बच्चों को कितना समझाय जाता है ये चित्र है सत्युक्य और वह चित्र है त्रेता के उनों को भगवान नहीं कहा जाता है लक्षमी नाराण को भी भगवान भगवती नहीं कहा जाता है आदिस अनातन है देवी देवताँ धर्मा सिवाए देवी देवताओं के कोई भी स्ताई पवित्र होते नहीं है एकी ज outbreaks सिर्फ एकी धर्म रहता है फिर धेरे-धेरे आवस्ता कम होती जाती है तुरिता में दो कला कम तो सुक भी कम हो जाता है उसको कहा जाता है तुरिता यूग चौदा कला अभी तुमको बाप का परीचे है और सुष्टी चक्र का ग्यान है उसको ही तुम याद करते हो परंतु कईयों की बुद्धी में कहानका भटकती रहती है याद नहीं करते अच्चा और कुछ भी न समझ सको तो आस्तिक बनकर बाप को याद तो बाप को तो बुद्धी में याद रखो बाप और रचना के आदी मद्य अंतों को तो जानते हो न उस जाड का आदी मद्य अंत नहीं कहा जाता है इस जाड का आदी मद्य अंत है क्योंकि मद्य में रावन राज्य शुरू हो जाता है काटा बनना शुरू होता है बगिजा जंगल बनना शुरू होता है इस समय सारे जाड के जड़ जड़ हिबुत अवस्ता हो गई है सारा जाड सुक कर तमप्रदान हो गया है सारा सुका हुआ जाड है फिर कलम लगाना पड़े इसका कलम लगता है कलम न लगने तो प्रड़े हो जाए प्रड़े अर्थात सारी जल्मई नहीं होती है भारत तरह जाता है परन्तु जल्मई नाम तो है न मीठे मीठे बच्चे जानते है कि चार औरी जल्मई हो जाती है भारत ही स्रिप रहता है जैसे बाड आती है फिर उतरती भी है न कहते भी है, बीके सारा दिन मोत की मोत कहते रहते हैं, बस मोत आने वाला है, तो समस्ते की ये तो अशुब बोलते हैं, बोलो नहीं, हम कोई बिनाश थोड़ी कहते हैं, हम तो कहते हैं, पवित्रता, सुक, शान्ती का धर्मस्तापन हो रहा हैं, बिनाश न हो तो शान्ती कैसे ह गुप्त बेश में शान्ती दाम सुखधाम की स्तापना हो रही है या तो हम शुब बोलते है तुम भी कहते हो ना है पती तपावन आओ हमको पावन बना कर ले चलो तुम खुद कहते हो ना कि हमको ले चलो हम भी शुब बोलते है तुम भी शुब बोलते हो तुम कहते हो हमको पावन बना कर इस दुखधाम की दुनिया से ले चलो शांतिधाम यह तो शुब बोलते हो न कहते हो आओ माना पतितो का विनाश करो पावन की स्तापना करो मांगते हो न कि आकर विश्व में शांति स्तापन करो शान्ति तो सत्यूग में ही होती है सो तो गुप्त वेश्मी विश्व में शान्ति स्तापन हो रही है जब तक अर्थनी समझाओ तब तक समझ न सके सिवाय बाप के मोद तो कोई देने सके बाप को कालो काल कहा जाता है सब को मोद देते है कितने धेर के धेर को मोत देते होंगे सत्यूग में कितने थोड़े मनुक्ष है बाकी सबको मोत मिल जाता है बुलाते ही हो कि पावन दुनिया में ले चलो तो पावन दुनिया जरूर नहीं ही होगी यह थोड़ी होंगी, पुरानी दुनिया का भी अर्थ नहीं समझते, पावन दुनिया में बहुत थोड़े मनुख्ष रहते हैं, शान्ती रहती है, यह बाते समझने और समझाने में कितना सहज है, परंतु बुद्धि में बेटता ही नहीं है, क्योंकि समय ही नहीं है, बुद बुद्धि में फिरना चाहिए, बाप आकर सारा ग्यान देते हैं, उनको कहते हैं नौलेजफूल, ग्यान का सागर एक ही बाप है, तुम जानते हो पानी के सागर कितने जितने नाम है उतने सागर है ना, वासागर एक ही है, यह तो अलग-अलग पार्टिशन कर नाम रग द कोडिगामा भी सारा चकर अलगा है, फिर वहा ही आकर खड़ा हो गया, तो सागर एक ही है ना, बीच-बीच पिन टुकडा टुकडा कर अलग-अलग बना दिया है, धर्णी भी सारी एक ही है, परंतु टुकडा टुकडा खुई पड़ी है, तुम्हारा राज्ये कितना है, तो धर्नी भी एक ही होती है, राज्य भी एक ही होता है, नो टुकडा टुकडा, बाप आकर राज्य देते है, सारे सागर पर, सारी धर्नी पर, सारे आसमान पर तुम्हारा रज्य होता है, मुक्ति में तो सब जाएंगे बाकी जीवन मुक्ति में जाना कोई मासी का घर थोड़ी है मुक्ति में जाना तो कॉमन बात है सब वापिस लोटेंगे जहां से आये है फिर वहाँ जाएंगे जरूर बाकी नई दुनिया में सब थोड़ी आएंगे तुम्हारा ही राज्य है कोई कोई तो इतना देरी से आते है जो पुराने दुनिया शुरू होने से थोड़ा ही पहले यानि दो-चार सो वर्ष पहले आते है वो क्या हुआ जो अच्ची रिती नहीं पढ़ेंगे तो तुरेता में भी पिछाड़ी का थोड़ा समय रहेंगे सोला कला तो कभी बन न सके चोदा कला के भी पिछाड़ी में आएंगे उनको सामने दुख की दुनिया देखने में आएगी काटों की दुनिया की नजदिक आ जाएंगे वह कोई ये मालूम नहीं पढ़ता है सारी नौलेज अभी है जो बुद्धी में धारन करनी होती है इस समय मनुक्षों के पास पैसे देखो कितने होंगे कितने महल बनते रहते है कितने उची-ची माडिया मंजिले बनाते रहते है समस्ते सत्यूक से भी भारत अभी उच है अभी ही अटरा बिस मंजिल बनाते रहते है तो अंत में कितने मंजिल वाले बनाएंगे सत्यूक त्रिता में तो ये माडिया फ्लोर मंजिल होती नहीं है दौापण में भी नहीं होती है यह तो कल्यूग में जब आकर बहुत मनुक्ष हो जाते है तो दो मंजील दस मंजील बढ़ाते जाते है क्योंकि मनुक्ष बढ़ते जाते है तो वह जाये कहा धंदा दोरी बहुत है तो बड़े बड़े मकान भी बनाते रहते है शोभा के लिए जंगल से मंगल होता जाता है क पहले तो कितने थोड़े मनुक्ष थे, अभी तो देखो कितने मनुक्ष हो गए है, समुद्र को सुकाया है, अभी भी देखो समुद्र को कितना सुकाया है, पानी जैसे कमती होता जाता है, मनुक्ष उरुद्धी को पाते जाते हैं, तो पानी कहा से आएगा, पानी कम होता ज धरती छोड़ता है तो मकान बना देते हैं फिर पानी चड़ जाएगा तो कराची वा बॉम्बे का भूत सा हिस्सा पानी में चला जाएगा तुम जानते हो और सब खंड़ा खतम हो जाएंगे आफते आने वाली है इसलिए बाप कहते है जल्दी जल्दी तयार होते रहो जैसे समशान में जब आग जलकर खतम होती है तब लोटते है बाप भी विनाश के लिए आये है तो आधे पर थोड़ी जाएंगे आग लगकर सब चले जाएंगे सब को साथ ले जाएंगे होना तो जरूर है समस्त है तो सब है लेकिन समय का गपोड़ा बहुत बड़ा लगा दिया है बच्चों को समझना बच्चों को समझाना भी गिता पर है गिता एपिसोड है ना जिसमें देवी देवता धर्म की स्तापना हो रही है वा एक ही धर्म होगा बाकि सब धर्म विनाश हो जाते हैं सिर्फ ये गिता ही है जो भगवान ने गाई है मनुक्षे ने भक्ति मार्ग के लिए बैट शास्त्र बनाए है ऐसी ऐसी पॉइंट्स धारन कर फिर सुनानी चाहिए कहते हैं बाबा भूल जाते हैं धारना नहीं होती है बाबा कहते है फिर क्या करे राजधानी स्तापना होती है इसमें नंबर वार तो सब चाहिए सब के उपर कुरुपा करने की ताकत हो तो बाव स्वर्ग का मालिक सब को बना दित लेकिन नहीं यह तो बनने ही है नंबर वार यह कोई समझ सकते है कि भगवान आया हुआ है भगवान जरूर स्वर्ग की सोगात ले आएंगे नए दुनिया स्थापन करने आते है तो जरूर संगम पर ही आएंगे नए दुनिया स्थापन करने तुम सुनते हो और निच्छे से पुरशार्थ करते हो जिनको निच्छे ही नहीं वो कफ सुदरेंगी ही नहीं बल कितना भी माता मारो तो बाबा के आतरं का पेगाम सब को देना है मैसे देना है आगे चल अकभारों में पढ़ ही जा होचेगी कितने शहरे कितने धेर भाषाय है अकबारों द्वारा सब जगह आवाज पहुच जाता है कोई भी आएगा कहेंगा हाँ अकबार अगबारों द्वारां आवज सुना है तो तुम्हारा नाम अकबारों द्वारा ही होगा ऐसा नहीं समझो कि सब तरफ तुमको जाना पड़ेगा फिर तो पता नहीं कितना समय लग जाए अकबारों द्वारा ही accurate सुनेंगे तुम कहते भी हो कि बाप को याद करो तो पाप कड़ जाएंगे अकबारों में तो पड़नाई है अब तुमारा नाम बाला होगा तो फिर बढ़ता जाएगा जैसे कलब पहले पता पड़ा होगा वैसे ही समर पर पड़ेगा सब को मैसेज मिलेगा युक्तिया चल रही है बहुत अकबार वाले डालेंगे किसी को बुद्धी में बैठाओ और डाल देंगे सब धर्मवालों को मालूम पड़ जाएगा तब तो कहेंगे अहो प्रभू तेरी लिला पिछाडी में बाप की याद सब को आएगी परंतु कुछ भी करनी सकेंगे ये खेल है ना खेल को जान जाएगे चवर्यासी चक्र का खेल सब अकभारों में पड़ जाएगा जहाँ भी जाओ अकभार जरूर निकलते है अकभार द्वारा सब को आवास तो पोस्ता है ना तुभारी बाते तो सबसे उच्ची है ना विनाश का समय भी तो जरूर आना ही है ड्रामा प्रनुसर जैसे कलब पहले मालूम पड़ा होगा अभी भी पड़ेगा देरे देरे स्तापना होती है ना संगम यूग याद पड़े तो स्वर्ग भी याद पड़े स्वर्ग को याद करो और मनमना भवो बाप को भी याद करो तो बेडा पार हो जब तक विनाश नहो शान्ति कहा से आए विनाश का नाम ही कड़ा है मनुक्षिय सुनकर भूट डरते है ये तो राइड बात है ना पतित दुनिया में अनेक दुख है पावन दुनिया में अनेक सूख है बाप देखो सवगात कैसी लाते है अच्छा मीठे मीठे सिखी लदे बच्चो प्रती मात पिता बाप ददा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रुआनी बाप की रुआनी बच्चो को नमस्ते हम रुआनी बच्चो की रुआनी मात पिता बाप ददा को याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते बाबा नमस्ते दारना के लिए मुख्य सार पढ़ाई को अच्छी तरफ पढ़कर उजपद पाना है आफ़ते आने के पहले नई दुनिया के लिए तैयार होना है दुसरी पॉइंट अपने को सुधारने के लिए निच्छे बुद्धी बनना है वानी से परे वानपरस्त में जाना है तो लिए इस दुख्धाम को भूल शांती दाम और सुख्धाम को याद करना है वरदान किसी भी परिश्चिति में फूलिष्टाप लगा कर दुआव का अधिकार प्राप्त करने वाले महान आत्मा भवो महानात्मा वो है जिसमें सोयम को बदलने की शक्ती है और जो किसी भी परिष्टिती में फूल श्टाप लगाने में सोयम को पहले आफर करते है मुझे करना है, मुझे बदलना है ऐसी आफर करने वाले को तीन प्रकार की दुआय मिलती है सोयम को सोयम की दुआय अर्थात खुशी मिलती है दूसरी बाब द्वारा और तिसरा ब्रामन परिवार द्वारा इसलिए अलबेलेपन नहीं लाओ कि ये तो होता ही है चलता ही है फुल स्टॉप लगाकर अलबेलेपन को परिवर्तन कर अलर्ट बन जाओ स्लोगन है संकल्पो की एकागरता द्वारा ही स्रेष्ट परिवर्तन में फाष्ट गती आ सकती है अच्छा ओम शान्ती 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 शुक्रिया बाबा शुक्रिया थेंक्यू बाबा थेंक्यू